एक बार की बात है, शहंशाह अपने नवरत्नों में से एक बीरबल को बहुत खास मानते थे। शहंशाह की बीरबल के प्रति तारीफें कभी ख़त्म ही नहीं होती थीं। ये सब देखकर महल के मंत्री सभी बीरबल से ईर्ष्या करते थे। जनाब, शहंशाह तो हमारी तरफ देखते भी नहीं।
हाँ, सच कह रहे हो।
आखिर हम लोग कर भी क्या सकते हैं?
समय आने दो, फिर हम देखते हैं।
एक दिन गांव में कुछ लोग अपना सामान बेचने के लिए आए थे। कुछ लोग कपड़ा बेचने के लिए तो कुछ लोग पंछियों को बेचने के लिए आए हुए थे। तभी वहां से गुजर रहे दोनों मंत्रियों की नज़र उस पक्षी वाले पर पड़ी।
हुजूर बताइए, कौन सा पक्षी दूं, हरा वाला या नीला या फिर लाल?
हमें हमारे शहंशाह को तोहफे में देना है, एक सुंदर पक्षी दिखाओ।
तो हुजूर आप ये लाल वाला पक्षी ले जाइए, बहुत ही सुंदर है, शहंशाह का मन मोह लेगा।
फिर वह मंत्री बहुत सारी सोने की अशर्फियों का लालच देकर उस पक्षी वाले को एक काम करने के लिए कहता है। पक्षी वाला लालच में हाँ कर देता है।
हुजूर, ये सुंदर पक्षी मैं आपके लिए लाया हूँ, कृपया आप इसे स्वीकारें।
फिर वह पक्षी शहंशाह को अति प्रिय लगता है और उसे अपने कक्ष में रखवा देते हैं। वह पक्षी शहंशाह के मन को मोह लेता है। शहंशाह अपने सभी जरूरी काम छोड़कर उस पक्षी से ही दिन रात बातें किया करते। एक दिन रात को शहंशाह के कक्ष से बहुत जोर से आवाज़ आती है। सिपाही कक्ष में जाकर देखते हैं तो पक्षी को गिरा हुआ पाते हैं। अगले ही दिन शहंशाह बड़े गुस्से में होते हैं।
क्या कोई बताएगा कि कल रात हमारे कक्ष में कौन आया था और हमारे पक्षी को गिराने की जरूरत हुई?
तभी शहंशाह का मंत्री आगे आता है और वह बताता है कि मैं एक आदमी को जानता हूँ जो बता सकता है कि आपके कक्ष में कौन आया था।
उसे अभी पेश किया जाए।
शहंशाह, यही है वो आदमी जो पक्षियों से बात करके बता सकता है आपके कक्ष में कौन आया था।
क्या आपकी इजाज़त है? आज्ञा है।
फिर वह पक्षी वाला उस पक्षी से बातें करने का नाटक करता है। हुजूर, ये पक्षी बहुत डरा हुआ है, ये किसी राजा बीरबल का नाम ले रहा है।
क्या तुम जानते हो तुम क्या कह रहे हो और किस पर आरोप लगा रहे हो?
माफ़ करिएगा हुजूर, हो सकता है ये काम राजा बीरबल ने ही किया हो, क्योंकि जब से यह पक्षी आया है तब से आपका सारा ध्यान इस पक्षी पर है, ना कि राजा बीरबल पर। ये सब बातें सुनकर शहंशाह बीरबल से कहते हैं, बीरबल तुम क्या कहना चाहोगे इस बारे में? बीरबल जी कहते हैं, मैं पक्षी को अकेले में कुछ फल खिलाना चाहता हूँ, अनुमति दीजिए। कुछ समय बाद शहंशाह, मेरा एक सवाल है पक्षी वाले के लिए कि मैंने उस पक्षी को कौन कौन से फल खिलाए। पक्षी वाले को एक शब्द नहीं रहता कुछ कहने को।
फंसने के डर से पहला मंत्री बोलता है, शहंशाह हो सकता है खिड़की की हवा से वह पिंजड़ा गिर गया होगा।
हुजूर, ये जनाब सच बोल रहे हैं, ऐसा ही हुआ होगा। राजा बीरबल ऐसा काम कर ही नहीं सकते। बीरबल समझ जाते हैं ये काम इन दोनों का ही है। हुजूर, पक्षी का पिंजड़ा हवा से ही गिरा होगा, कृपया इस विवाद को यहीं ख़त्म करें। और तुम, अगर तुम पक्षियों की भाषा समझ पाते तो तुम उन पक्षियों को पिंजड़े में कैद नहीं करके रखते। तुम इस राज्य में व्यापार नहीं कर सकते हो।
बीरबल, तुम्हारा सच में जवाब नहीं।
शहंशाह ने उस पक्षी को आज़ाद करके बहुत नेक काम किया है।
बीरबल, पहले तुम ये बताओ कि पक्षी वाले ने तुम्हारा नाम क्यों लिया, क्या कारण था, बताओ।
शहंशाह, पत्थर उसी पेड़ पर मारे जाते हैं जिस पर फल अधिक लगे हुए होते हैं, ना कि सूखे पेड़ पर। जिस तरह से आपके सैकड़ों शत्रु हैं, वैसे ही मेरे भी दो चार हो सकते हैं ना।
एकदम सही कहा बीरबल, तुम्हारे जैसा और कोई नहीं हो सकता।